हेलो फूडी, चलो बनाते हैं मिर्ची के पकौड़े मकर संक्रांति पर एक स्पेशल twist के साथ। तो इसको बनाने के लिए हमने इसका लिया है मेन इंग्रेडिएंट हरी मिर्च। इसके साथ ही साथ हमने ले ली है हरी मटर और बेसन। स्टफिंग के लिए हमने ले लिया है आलू उबाल के मैश किया हुआ, साथ ही हल्दी, नमक, लहसुन, अदरक और सरसों का तेल। अब हम क्या करेंगे कि हम मिक्सचर जार में मटर डाल देंगे और उसमें डाल देंगे हल्दी और नमक और उसमें हम थोड़ा सा लहसुन और अदरक डाल देंगे ताकि इसमें अच्छा फ्लेवर आ जाए और इसे खूब महीन पीस लेंगे। देखिए हमारा पीस के तैयार है। इसे एक बर्तन में हम खाली कर लेंगे और उसमें हम मिलाएँगे बेसन। और जिस मिक्सी में हमने पीसा था ना, उसी में पानी मिलाकर थोड़ा ज़रूरत के हिसाब से हम घोल बना लेंगे। और इधर हरी धनिया लेंगे, उबले अपने आलू लेंगे। इन सब आलूओं में हल्दी, नमक, हरी धनिया डाल के, अदरक, लहसुन डाल के हम अच्छा सा मसाला बना लेंगे। अब हम मिर्चियों को बीच से चीरा लगा लेंगे। सारी मिर्चियों को हम चीर लेंगे और इसमें हम मसाले को दबा दबा कर भर लेंगे। न केवल अंदर मसाला भरेंगे बल्कि मिर्ची के ऊपर भी मसाले की हम कोटिंग कर लेंगे और सारी मिर्चियाँ हम इसी तरह तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमने अपनी मसाले वाली मिर्ची भी बनाई है और बिना मसाले की मिर्ची चीरा लगा के ऐसे ही रख ली है। और जब हमने जो घोल बनाया था उसे लेंगे, मटर डाल के हमने इसको बहुत अच्छा स्पेशल टेस्ट दिया है, इसे हम अच्छे से चला लेंगे और तेल को रख देंगे गरम होने के लिए कढ़ाई में। और मसाले में जो बेसन का हमने मिक्स मसाला बनाया, इसमें हम अपनी मिर्चियों को डुबा डुबा कर अच्छी सी कोटिंग कर लेंगे और तेल में तलने के लिए छोड़ देंगे। इसी तरह हम अपनी बाकी मिर्चियों को भी डाल देंगे तलने के लिए। और जब एक साइड से पक जाएँगी तो हम दूसरी साइड से पलट के इसे दोनों तरफ से सेंक लेंगे और निकाल लेंगे, प्लेट में सर्व कर लेंगे। आप भी इसे बनाएँ, खाएँ और आनंद उठाएँ।
अभी टेस्ट करके बताते हैं।
चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब।